नमस्कार दोस्तों, आपने एक न्यूज़ कटिंग तो जरूर ही देखा होगा जहां jharkhand premier service के बारे में बोला गया। तो आइए इस वीडियो में हम लोग समझते हैं कि jharkhand premier service क्या है और 14 jpsc वाले जो भी कैंडिडेट्स हैं, एस्पिरेंट्स हैं, उनको इस चीज़ से क्या सीखना है। उससे पहले दोस्तों आपको ये समझना होगा कि jpsc क्या है। jpsc एक कमीशन है जो एग्जाम लेती है। आप डीवाईएसपी, बीडीओ जैसे पोस्ट में आप जा सकते हैं। ये एक स्टेट लेवल का सबसे बड़ा एग्जाम है और इसको स्टेट सिविल सर्विस भी कहा जाता है। और jpsc जो एग्जाम होती है वो तीन चरणों में होती है। सबसे पहला है प्रीलिम्स, फिर मेन्स, फिर इंटरव्यू। उसके बाद में आपकी मेरिट लिस्ट निकलती है। और अभी की मैं बात करूं तो अभी फिलहाल eleven, eleven to thirteen jpsc चल रही है, यानी उनका अभी मेंस अभी होने वाला है। अब बात करते हैं कि 14 jpsc में अगर jharkhand premier service लागू हो जाता है तो क्या एसडीएम का पोस्ट इसमें आ जाएगा? तो देखिए, ये, ये जो jharkhand premier service मतलब jpsc का जो, जो भी एग्जाम होते हैं उसको jharkhand premier service में प्रमोट करने के लिए उसका प्रोसेस है, उसका बहुत सारे प्रोसेस होता है। वो एक कलम से साइन करने से नहीं होता है, मतलब वो डायरेक्ट उसको असेंबली में उसको बढ़िया से उसको पास करना होगा, उसके बाद ही वो सब चीज़ होगी। यानी कि ये इस चीज़ में भी समय लगेगा। और जब भी jharkhand premier service जब वो अलॉट हो जाएगी या jharkhand premier service जब वो लागू हो जाएगी तो जितने भी jpsc क्वालिफाइड जो हैं वो सारे उस, वो सब उसी पोस्ट में एलिजिबल हो जाएंगे। यानी मतलब कि अगर आप बीडीओ हैं तो उसी पोस्ट जो एसडीएम इक्विवेलेंट आप एलिजिबल हो जाएंगे। तो इसलिए 14 jpsc कैंडिडेट जो अभी एग्जाम देने के लिए अभी अपने आप को फाइट कर रहे हैं, तो आप लोग अच्छे से स्टडी करिए। मतलब अभी जो 14 jpsc आएगा उसमें आप जॉब अपना सिक्योर कर लीजिए और जब वो प्रीमियर सर्विस आती है तो आप ऑटोमेटिकली उस, उस पोस्ट में आ जाओगे। तो इसलिए आपके लिए विन विन सिचुएशन है। और अगर आपको 14 jpsc के बारे में जानना है तो मेरे बहुत सारे वीडियोस हैं, ये भी आप लोग देख लीजिएगा। और रिसेंटली मैंने एक हनी ट्रैप के बारे में वीडियो बनाई थी, आपको स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। इस वीडियो को आउट कर लीजिएगा, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज आपको सीखने को मिलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे। जय हिंद, जय भारत।